नमस्कार, VKB news के मॉर्निंग टाइम news में मैं ऐश्वर्या आप सभी का स्वागत करती हूँ। आइए नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर।
राज्य सरकार मंत्रिमंडल की हुई बैठक, चुनाव के पूर्व ही आरक्षण, सरकार की रणनीति। 2 साल बाद आरएसएस का आयोजित होगा प्रशिक्षण शिविर, 9 मई से होगी शुरुआत। और एजी एनवायरो कंपनी के कर्मचारी अचानक हड़ताल पर, सफाई कामगारों की हड़ताल से शहर में लगे कचरे के ढेर।
अब खबरें विस्तार से। राज्य सरकार ने तय किया है कि वह स्थानीय निकायों के चुनाव होने से पहले ही ओबीसी आरक्षण का डाटा जुटाकर सुप्रीम कोर्ट के समक्ष पेश कर देगी, ताकि बिना ओबीसी आरक्षण के चुनाव न हो पाए। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे की अध्यक्षता में गुरुवार को हुई बैठक में यह रणनीति तय की गई।
सूत्रों के अनुसार बैठक में कहा गया है कि राज्य चुनाव आयोग को स्थानीय निकाय चुनाव के लिए सभी प्रवर्गों का आरक्षण तय करने में कम से कम 2 माह लगेंगे। इसके पहले पूर्व मुख्य सचिव जयंत कुमार बांठिया की अध्यक्षता में नियुक्त आयोग ओबीसी का राजनीतिक पिछड़ापन सिद्ध करने संबंधी डाटा जुटा देगा। वह डाटा सुप्रीम कोर्ट में पेश किया जाएगा और ओबीसी आरक्षण को यथावत बनाने रखने का आग्रह किया जाएगा। प्रभाग रचना का अधिकार राज्य चुनाव आयोग को दे देने के बावजूद सुप्रीम कोर्ट ने यह नहीं कहा कि राज्य सरकार द्वारा यह अधिकार अपने हाथ में लेना अवैध है, साथ ही इस पर रोक नहीं लगाई है। सुप्रीम कोर्ट ने एम्पिरिकल डाटा के आधार पर ओबीसी आरक्षण देने का विकल्प दिया है। चुनाव आयोग से चर्चा करेंगे। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद राज्य चुनाव आयोग का रुख समझने के लिए राज्य सरकार के वरिष्ठ अधिकारी 1-2 दिन में आयोग से चर्चा करेंगे। मध्य प्रदेश में ओबीसी आरक्षण के प्रकरण में सुप्रीम कोर्ट शुक्रवार को फैसला सुना सकता है। उस फैसले को लेकर उत्सुकता है।
राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने कोविड के मद्देनजर पिछले 2 वर्षों से राष्ट्रीय स्तर पर प्रशिक्षण शिविर के आयोजन से दूरी बना ली थी।
संघ ने अब स्थिति के नियंत्रण में आने पर प्राथमिक से लेकर राष्ट्रीय स्तर पर शिविर का आयोजन आरंभ करने का फैसला किया है। इसी कड़ी में 9 मई से शहर के रेशिम बाग में तृतीय वर्ष प्रशिक्षण शिविर आयोजित किया जाएगा। संघ से वरिष्ठ पदाधिकारी इसमें शामिल होंगे। पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी इस शिविर के समापन समारोह के प्रमुख अतिथि रह चुके हैं। बहरहाल इस वर्ष के अतिथि के नाम पर संघ गोपनीयता बरत रहा है। संघ में तृतीय वर्ष प्रशिक्षण शिविर का काफी महत्व है। जिला स्तर पर महत्वपूर्ण जिम्मेदारी संभालने वाले तथा तहसील स्तर पर 2 से अधिक काम करने वाले स्वयंसेवकों को इसमें शामिल होने का अवसर मिलता है।
आमतौर पर यह शिविर 10 मई के बाद ही होता है, लेकिन इस वर्ष यह 9 मई को आरंभ होगा। तृतीय वर्ष के साथ ही प्रथम वर्ष प्रशिक्षण शिविर का आयोजन मई महीने में ही होगा। खामगांव में द्वितीय वर्ष शिविर का आयोजन किया जाएगा। जून महीने में विद्यार्थियों के लिए प्राथमिक शिविर होंगे। सूत्रों का दावा है कि संघ विद्यार्थियों के लिए अधिक से अधिक शिविर आयोजित करने की तैयारी में है।
एजी एनवायरो कंपनी के कर्मचारियों ने गुरुवार को अचानक काम बंद हड़ताल का आह्वान किया। इससे आधे शहर में कचरा संग्रहण ठप हो गया। घरों से कूड़ा नहीं उठाया गया। घर का कचरा घर में ही रहा तो गली का कचरा गली में, बाजार में, सड़क के किनारे कूड़े के ढेर लगे रहे।
कंपनी और उसके कर्मचारियों के विवाद में शहर के नागरिकों की फजीहत हो रही है। 5 जून लक्ष्मीनगर, धर्मपेट, धंतोली, हनुमान नगर और नेहरू नगर में कचरा संग्रहण पूरी तरह ठप रहा। बुधवार बाजार परिसर, उमरेड रोड पर मिर्च बाजार, सक्करदरा तालाब परिसर, वंजारी नगर रोड, सिद्धेश्वर सभागृह, श्री कृष्ण नगर चौक, केडी के पॉइंट हसनबाग, केडी के धर्मपेट बाजार, धंतोली परिसर, त्रिमूर्ति नगर, खामला समेत शहर के विभिन्न हिस्सों में कचरे के ढेर लगे रहे। खास बात यह है कि बुधवार से ही हनुमान नगर और नेहरू नगर जोन में कचरा संग्रहण बंद है, इसलिए नागरिकों द्वारा घरों का कचरा सार्वजनिक स्थानों पर डंप किया जा रहा है।
खबरों के सिलसिले में वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का। मिलते हैं ब्रेक के बाद।
बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है,
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए,
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel Aviation Academy, 1 degree, 3 job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree or diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, 365 Gandhinagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.
Boss ने मीटिंग बुलाई।
क्या यार, आदमी की तकलीफ को तो समझो। बार बार उठो बैठो उठो बैठो।
जनाब, तकलीफ उठने बैठने की नहीं, तकलीफ बवासीर की है। बवासीर, फिशर, भगंदर, पाइलोनियल साइंस का आयुर्वेद तथा आधुनिक लेजर से उपचार। Abhyuday piles laser hospital, Lohar Samaj Bhavan के पीछे, महापुष्प सोसाइटी, शताब्दी नगर चौक से मनीष नगर रोड, नागपुर। कॉल और विजिट करें www.pilesfistulacure.com।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। वाहन चालकों को धूप से बचाने के लिए ट्रैफिक ब्रांच ने शहर के 21 सिग्नलों को दोपहर 4 घंटे बंद रखने का निर्णय लिया है। टू व्हीलर चालकों को धूप से बचाने के लिए ये निर्णय लिया गया है।
नागपुर में भीषण गर्मी पड़ने से दोपहर में कई चौराहों पर अधिक आवाजाही नहीं होती है। सिग्नल रोड होने से वाहन चालकों को रुकना पड़ता है। उन्हें राहत देने के लिए ट्रैफिक ब्रांच के डीसीपी सारंग आव्हाड ने कम आवाजाही वाले 21 सिग्नलों को दोपहर 12 से 4 बजे तक बंद रखने का फैसला लिया है। इनमें काचीपुरा, बजाज नगर, लक्ष्मी नगर, माता कचहरी, आकाशवाणी चौक, जीपीओ चौक, साइंस कॉलेज चौक, अहिंसा चौक, जापानी गार्डन चौक, आगाराम देवी चौक, बैद्यनाथ चौक, नरेंद्र नगर, कड़बी चौक शामिल है।
अमरावती की सांसद नवनीत राणा इनको गुरुवार को जमानत मिली। वो भायखला जेल में बंद थी। उनकी तबीयत बिगड़ने की वजह से उन्हें लीलावती अस्पताल में भर्ती कराया गया। उनके पति विधायक रवि राणा भी तलोजा जेल में बंद थे। उन्हें जैसे ही जेल से छोड़ा गया, वो सीधे अपनी पत्नी के पास लीलावती अस्पताल पहुंचे। वहां पति को देखते ही नवनीत राणा की आंखों में आंसू झलक पड़े। पति रवि राणा ने उन्हें सांत्वना दी। यह वीडियो अब सोशल मीडिया और वायरल हो रहा है। नागपुर के मिहान दहेगांव स्थित इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट में शैक्षणिक वर्ष 2021 से 23 इन 2 वर्षों की फीस 13,75,000 रुपए है। इसके अलावा विद्यार्थियों को 2 साल के लिए 2 लाख रुपए अतिरिक्त खर्च आता ही है। SC, ST, OBC और अन्य संवर्ग के विद्यार्थियों को फीस में रियायत नहीं मिलती है, उन्हें भी उतनी ही फीस भरनी पड़ती है। इससे गरीब और सामान्य विद्यार्थी इतनी अधिक फीस भरकर IIM में शिक्षा कैसे लेगा, यह सवाल पैदा हो गया है।
नागपुर IIM को शहर के गौरव के रूप में देखा जाता है। यह बात सही है कि IIM से डिग्री लेते ही सभी विद्यार्थियों को लाखों रुपए का सालाना पैकेज मिलता है। शिक्षा लेने के लिए विद्यार्थियों को बैंक कर्ज भी देते हैं। इसके बाद भी अनेक गरीब और सामान्य विद्यार्थी 13,75,000 रुपए की सर्वाधिक फीस रचना के कारण मैनेजमेंट शिक्षा से वंचित रह जाते हैं। कॉलेज केंद्र सरकार के मानव संसाधन विकास मंत्रालय के तहत कार्यरत है। कॉलेज के संचालन के लिए उसे केंद्र सरकार से सालाना फंड मिलता है। इसके बाद भी विद्यार्थियों को रियायत न मिलने के प्रति आश्चर्य जताया जा रहा है।
नारी रोड निवासी एडवोकेट संगीता थूल को आरटीआई के तहत आईआईएम की फीस में सालाना हुई दर वृद्धि की जानकारी प्राप्त हुई है। इसके अनुसार पहले 2015 और 16 में कॉलेज की 2 साल की फीस 10 लाख रुपए थी और 2021 से 23 में यह 3,75,000 रुपये बढ़कर 13,75,000 रुपये हो गई है। हालांकि फीस रचना के लिए क्या नियम है, इसकी जानकारी कॉलेज ने उन्हें नहीं दी। आईआईएम नागपुर की केंद्रीय सार्वजनिक सूचना अधिकारी प्रीति घसाड़ ने केवल इतना जवाब दिया है कि यह जानकारी सार्वजनिक करना संभव नहीं है।
गोदान एक्सप्रेस में उस समय एक असहज स्थिति सामने आई जब किसी प्रवासी ने यूं ही ट्रेन की अलार्म चेन खींच दी। उस समय ट्रेन एक पुल पर रुकी। इस अवस्था में चेन को रीसेट करने के लिए ट्रेन के नीचे जाकर रीसेट करना जरूरी था और यह खतरनाक भी था। ऐसे में सहायक लोको पायलट सतीश कुमार, इन्होंने खुद की जान जोखिम में डालकर गोदान एक्सप्रेस की अलार्म चेन रीसेट की। यह वीडियो मध्य रेल के पीआरओ शिवाजी सुतार ने अपने ट्विटर हैंडल पर शेयर किया है। साथ ही यात्रियों से अनुरोध किया है कि यह चेन आपातकालीन परिस्थिति के लिए है, इसे अनावश्यक स्थिति में ना खींचे।
नीचे नीचे संभाल के निकलना भैया तू, ठीक है, बाकी जाने दे, अकेले का काम थोड़ी है, दो आदमी नहीं रहे, इसीलिए तो हम आपको बुलाए। नहीं नहीं वो ठीक है रे, पर तू संभाल के पहले निकल, आ जाए उसके बाद देखते हैं। चले इस तरफ देखा, इधर इधर ये भी निकाल ले, नीचे का जरा ऊपर, नीचे का व्यू ले।
तो आज के इस मॉर्निंग टाइम news में बस इतना ही। फिर मिलेंगे कुछ नई खबरों के साथ। तब तक देखते रहिए VKB news. नमस्कार।